उधारण आठ आरोही क्रम में व्यवस्थित आकडो 7, 10, 12, P, Q, 27, 31 की माधिका 17 है यदि इसमें एक और प्रेक्षण 40 जोड दिया जाए तो माधिका 18 हो जाती है पी तथा क्यों कमान ग्यात कीजिए हल आप जानते हैं कि माधिका सदेव प्रेक्षणों के मध्यपद कमान होती है प्रेक्षणों 7, 10, 12, P, Q, 27, 31 में माधिका चोंथा पद है यानि P बराबर 17 अब यदि एक और प्रेक्षण 40 इसमें जोड दिया जाए तो प्रेक्षण होंगे 7, 10, 12, P, Q, 27, 31, 40 अब चोंगी प्रेक्षणों की संक्या सम हो गई है अता नई माधिका नहीं माधिका बराबर हम जानते हैं माधिका का सूत्र अन बटा दोवा दोवा पद धन एन बटा दो धन एक वा पद बटा दो यह हमारा माधिका का सूत्र है अब हमारे पास नई माधिका जो दी है वहाए 18 तो यह 18 हो गया और हमारा जो एन बटा दोवा पद है वहाँ P है धन एन बटा दो धन एक जो है वो जो पद है हमारा वहाँ है हमारा P पद जो है चोंथा पद है क्योंकि हमारे पास प्रेक्षणों की कुल संख्या है 8 बटा 2, चोंथा पद, चोंथा पद हमारा Q है और जब यहाँ 8 रखेंगे तो 8 बटा दो 4 और 5 पद हमारा Q है तो एन बटा 2 धन एक 51 पद हमारा कि जो पांचवा पद है P जो है वो हमारे पास 17 है हमने पहले ही बताया है कि प्रश्न अनुसार P का मान 17 है तो हम P के स्थान पे 17 रखेंगे धन Q बटा 2 अब हम दो का तीर्यक गुणा करेंगे 18 को जब हम 2 से गुणा करेंगे तो हमें प्राप्तवों गा चतीस बड़ाभर 17 धन Q या गा 7 पे अंतर करेंगे बायंपक्ष में, तो 36 में सा 17 को हम घटाएंगे, तो हमें प्राप्त होंगा 19 बराबर Q, अतहा, P और Q, केमान, क्रमा शाह, 17, तथा P कमान 17, तथा Q कमान हमारा 19 है, यह सुधारन का हल होगा.